हेलो एवरीवन, नमस्ते। आप सभी का स्वागत है Didi Ki Recipe में। आज हम बनाएंगे सूजी रोल और ये बहुत ही सॉफ्ट स्पॉन्जी बन के तैयार हो जाता है। तो ज़्यादा इंग्रेडिएंट इसमें नहीं लगते, ना ही ज़्यादा समय लगता है। तो आप देख सकते हैं कितना हल्का फुल्का ये बन के तैयार हो गया है। तो इसमें तेल मसाला ज़्यादा नहीं लगता है और ये बच्चे से लेके बड़े सभी को पसंद आता है। तो आप इसे नाश्ते में भी दे सकते हैं, लंच बॉक्स में भी दे सकते हैं बच्चों को। और इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पे एक कप सूजी लिया है, आधा कटोरी तकरीबन यहाँ पे मैंने दही लिया है। तो दही थोड़ी खट्टी थी और थोड़ा सा इसमें नमक ऐड करके एक कटोरी पानी डाल के इसे अच्छे से मिक्स करना है ताकि सूजी हमारी फूल जाए। तो इसे फूलने के लिए मैंने पाँच मिनट के लिए छोड़ दिया था। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट प्रोसेस में। तो आलू को फोड़ने का, छीलने का बहुत ही यूनिक तरीका मैं लेके आई हूँ, क्योंकि आपको हाथों का इस्तेमाल नहीं करना है, मतलब आपके हाथ गंदे नहीं होगा, ये कहना चाहती हूँ मैं। तो यहाँ पे मैंने तेल पूरी छानने वाला यहाँ पे छन्नी लिया है और इसे क्या करना है, एक बड़ा चम्मच लिया है। तो आलू को सिंपली इसके ऊपर रख के प्रेस करना है। आप देखेंगे कि नीचे आलू फूटते जाएगा और जो छिलका है ना इस छलनी में आते जाएगा। तो इसी तरह से आपको फोड़ना है, अगर आपके हाथ गंदे नहीं करना है तो बहुत आसानी से ये फूट जाता है। और ज़्यादा ज़ोर से प्रेस नहीं करना है, वरना छन्नी टूट जाएगी, तो बाद में कहना नहीं कि बताया नहीं। तो इस तरह से प्रेस करेंगे ना तो छिलका इसमें छन्नी में आते जाएगा और जो आलू फूट कर नीचे जाएगा। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं मैंने किया है। अगर ट्रिक आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पे पहली बार तो सब्सक्राइब करके मुझे सपोर्ट करना। ये देखिए सारे आलू मैंने फोड़ डाले और छिलके ग्लास में आपके सामने। तो इस तो ये ट्रिक बहुत ही काम की है फ्रेंड्स, आप इसे ज़रूर ट्राई करना। इतना काम हमारा हो गया है तो बढ़ते हैं नेक्स्ट प्रोसेस में। यहाँ पे मैंने लिए मसाले, तो हरे लहसुन के पत्ते लिए, अदरक लिए, मिर्च लिए है। तो इस सीज़न में आपके हरे लहसुन बहुत आराम से मिल जाएंगे। अब कढ़ाई में डालेंगे दो चम्मच तेल और इसे पचफोरन डाल के तड़कने देना है। जो मसाले हमने रखे थे उसे कूट कर रेडी कर लेना है। तो वही कूटे हुए मसाले यहाँ पे मैंने डाल दिए हैं। थोड़े से कड़ी पत्ता ऐड किया है और चुटकी भर हींग डाल देना है इसके अंदर। अच्छे से मिक्स करेंगे मसाले को और आंच को एकदम धीमा रख देना है। अब मसाले जब सुनहरे हो जाएंगे तो इसमें हम आधा चम्मच गरम मसाला, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच आमचूर पाउडर डालना है। और डालने के बाद इसे अच्छे से मिक्स करना है फ्रेंड्स। आमचूर पाउडर की वीडियो शूट नहीं हो पाई है। अब इसमें जो आलू हमने फोड़ के रखा था ना उसे ऐड करना है। एक मुट्ठी धनिया हरी वाली डाल देंगे और अच्छे से इसे मिक्स करेंगे। साथ में स्वाद अनुसार नमक ऐड कर देना है। तो पलटे की मदद से अच्छे से इसे मिक्स कर लेना है। चारों तरफ चारों मसाले, नमक, धनिया अच्छे से मिक्स हो जाना चाहिए। मसाले में से खूब अच्छी खुशबू आ गई है। तो आप यहाँ पे जब बनाओगे तो आपको पता चलेगा मसाला एक नंबर का बना था। अब क्या करना है, थोड़ा सा यहाँ पे आलू का मसाला लेना है, अपने हाथ की हथेलियों पे रखना है, इसका सिलेंडर आकार दे देना इस तरह से गोल गोल। तो यहाँ पे इस तरह से आप देखेंगे कि हमारा तीन बन के यहाँ पे मैंने रेडी कर लिया था और ये बहुत ही आसानी से बन जाता है। अब नेक्स्ट प्रोसेस में मैंने यहाँ पे कुकर में पानी गर्म होने के लिए रख दिया था। अब किसी भी बर्तन में इसे गर्म होने के लिए रख सकते हैं, बर्तन थोड़ा बड़ा ही रखना है। अब जो हमने सूजी को रेस्ट पे रखा था उसमें डालेंगे एक पैकेट इनो, थोड़ी सी पानी की बूंदें ऐड करना है और अच्छे से इसे मिक्स करना है। यहाँ पे आपको देरी नहीं करना है क्योंकि जो इनो होता है ना कुछ देर बाद उसका फर्मेंटेशन बंद हो जाता है। तो यहाँ पे काम आपको थोड़ा फास्ट करना है। यहाँ पे मैंने कुछ ग्लास लिए हैं और उसमें थोड़ा सा तेल ऐड कर देना है ताकि हमारा नाश्ता जो बने वो चिपके नहीं। तो यहाँ पे रिफाइंड ऑयल का ही आपको इस्तेमाल करना है। अदर कोई तेल आप डालेंगे तो उसकी स्मेल ज़्यादा आएगी, जैसे कि सरसों का तेल आपको इस्तेमाल यहाँ पे नहीं करना है। और सारे ग्लास में इस तरह से तेल को मिक्स करना है। अब जो हमने घोल तैयार किया, एक चम्मच ग्लास के अंदर डालना है इस तरह से। दो चम्मच यहाँ पे मैंने डाल दिया है और जो हमने आलू का मसाला बना के रेडी किया था उसे इसके अंदर ऐड कर देंगे और इसे सूजी से हम पूरा ढक देंगे, पूरा कवर कर देना है फ्रेंड्स। ये नाश्ता बनने के बाद बहुत ही अच्छा लगता है, आप ज़रूर ज़रूर ट्राई करना। इस तरह से मैंने तीनों ग्लास में मिक्स कर भर लिया है। अब चलिए इसे स्टीम करते हैं। तो यहाँ पे अच्छे से उबाल आ गई है कुकर में, तो ये तीनों ग्लास इस तरह से रख देना है और इसे हम धीमी आंच में इसे पंद्रह मिनट के लिए पकाएंगे। जब फ्लेम पहले हाई थी, अब इसे हम धीमी आंच में पकाएंगे और इसे पंद्रह मिनट के बाद हम देखेंगे। तो पंद्रह मिनट हो चुके हैं फ्रेंड्स, मैं आपको खोल के दिखाती हूँ यहाँ पे। और यहाँ पे एक चम्मच की या चाकू की मदद से इसमें बीच में हम चेक करेंगे और यहाँ पे अगर ये गीला रहेगा तो इसका मतलब ये पका नहीं है। तो थोड़ा सा हम और दो मिनट के लिए पका लेते हैं। अब देखते हैं इसे चेक करके, अच्छे से ये पक गया था और पानी भी थोड़ा कम हो गया था। ये मैं आपको निकाल के दिखाती हूँ कितना सॉफ्ट स्पॉन्जी यहाँ पे एकदम जालीदार बन के नाश्ता हमारा तैयार हुआ है। तो मैं आपको कट करके भी दिखाती हूँ। तो ये नाश्ता सूजी आलू का नाश्ता बच्चों को बहुत ज़्यादा पसंद आता है और एक तो ये हेल्दी रहता है, तो कितना भी खाएं तो आप मना नहीं करें क्योंकि ये तला भुना नहीं है, एकदम मसालेदार भी है और हेल्दी भी है, तो कोई कितना भी खाए आप मना नहीं कर सकते हैं। और यहाँ पे देखिए चाकू की मदद से थोड़े से हम इसके अंदर कट लगा देंगे और ये आसानी से मोल्ड में से निकल के बाहर आ जाएगा। तो इसी तरह से सभी आपको निकाल लेना है फ्रेंड्स। एकदम जालीदार सॉफ्ट स्पॉन्जी बना हुआ ये नाश्ता है, आपके घर में सभी को बहुत ज़्यादा पसंद आएगा और ये इडली का भी स्वाद देता है। तो इस तरह से ये नाश्ता आप भी बनाकर ज़रूर तैयार करिएगा sujirolls.
ये देखिए यहाँ पे मैं इसे कट कर लेती हूँ। आप चाहो तो इसे इस तरह से हेल्दी वे से भी आप सर्व कर सकते हैं या फिर इसमें थोड़ा तड़का लगा सकते हैं। तो चलिए बनाते हैं इसके लिए हेल्दी सी चटनी। यहाँ पे मैंने भुने हुए चने लिए एक कटोरी, धनिया पत्ता है, लहसुन पत्ता है, मिर्ची है और इसे यहाँ पे ब्लेंडिंग जार में मैंने बारी बारी से सभी डाल दिया है। नमक डाल के इसे दरदरा पीस लिया था। फिर इसमें मैंने ऐड किया था नींबू का रस और थोड़ा सा पानी। फिर इसे हम पीस कर रेडी कर लिए, नाश्ते के साथ सर्व कर दिया है। तो आज का ये नाश्ता रेसिपी आपको कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताइएगा। तो जिसे भी हेल्दी वे से खाना है तो आप इसे इस तरह से दे सकते हैं या फिर इसमें थोड़ा सा तड़का लगा के जहाँ यहाँ पे मैंने एक चम्मच इसमें तेल ऐड किया है, सरसों के दाने डाले हैं, कड़ी पत्ता डाला है, थोड़ी सी हल्दी और थोड़ा सा ही इसे भून के रेडी कर लिया।
कढ़ाई ली है।
यहाँ पे कोई अलग से मसाला इसमें ऐड नहीं किया क्योंकि हमने बनाई चटाकेदार चटनी और इसे थोड़ा सा इस तरह से फ्राई करके देंगे, बहुत ही अच्छा लगता है। तो आप इस हेल्दी सी रेसिपी को ज़रूर ट्राई करना। suji rolls बहुत ही बढ़िया बने थे। मैं मिलूँगी नेक्स्ट वीडियो में। रख।